हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कि पैसेज का ट्रांसलेशन कैसे करते हैं हम लोग। हिंदी से पैसेज इंग्लिश में जब करने के लिए कन्वर्ट आएगा आपको तो आप कैसे करेंगे। ये जो आपका है कक्षा दस बोर्ड एग्जाम में चार नंबर का ऐसा पैसेज पूछा जाएगा। ये जो पैसेज है आपका कक्षा दस दो हज़ार बीस बोर्ड एग्जाम में पूछा जा चुका है, ठीक है। तो हो सकता है दो हज़ार चौबीस में पूछ ले, तो इसलिए हम लोग इस पैसेज को इस वीडियो में प्रैक्टिस करेंगे कैसे आपको अच्छे से लिखना है ताकि आपका पूरा नंबर चार में चार नंबर मिल जाए। तो आइए इसको पहले समझ लेते हैं, पहले इसको पढ़ लेते हैं पैसेज क्या दिया हुआ है। रामपाल एक क्रूर एवं अभिमानी नवयुवक है, ठीक है। वह 18 वर्ष का हो चुका है। वह अब तक हाई स्कूल की परीक्षा नहीं पास कर पाया है। अधिकांश लोग उसे नापसंद करते हैं। देखिए, कोई भी पैसेज आपको परीक्षा में बनाने के लिए आएगा तो आपको पहले उसको सेंटेंस को पहले ध्यान से पढ़ लेना है और उसके भाव को समझना है, तब उसको लगाना है, ठीक है। तो आइए पहले इसको लाइन बाय लाइन हम लोग समझेंगे। रामपाल एक क्रूर एवं अभिमानी नवयुवक है, तो इसको हम लोग कैसे बनाएंगे। देखिए, बनाने को मैं यहाँ पे बना दिया हूँ, आप देख सकते हैं केवल, लेकिन देखने से नहीं होगा ना, क्योंकि पहले समझना पड़ेगा इसको कॉन्सेप्ट क्या है और भी कैसा आएगा सेंटेंस, तो उसको कैसे बनाएंगे हम लोग, ठीक है। तो सबसे पहले देखना होता है कि ये क्या है, इसका किस टेंस में है। कोई टेंस नहीं होगा तो सिंपल सेंटेंस होगा। सिंपल सेंटेंस वो होता है उसमें सब्जेक्ट द्वारा कोई कार्य नहीं किया गया होता है, और टेंस वो होता है जिसमें सब्जेक्ट द्वारा कोई कार्य किया गया होता है। तो इसमें आपका क्या है कि रामपाल एक क्रूर एवं अभिमानी नवयुवक है, यानी उसके केवल अवस्था के बारे में बताया गया है, यानी ठीक है, उसके स्टेट के बारे में बताया गया है केवल। तो ठीक है, तो ये मेरा सिंपल सेंटेंस है। तो रामपाल किसी का नाम है तो रामपाल यहाँ पे लिख देंगे, और सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आप लोग लगाएंगे हेल्पिंग वर्ब इच लगाएंगे। अब देखिए, क्रूर, क्रूर मतलब होता है मतलब निर्दयी, ठीक ना, निर्दयी, निर्दयी आदमी होता है उसको तो क्रूर बोलते हैं, ठीक। तो a cruel and arrogant young man, यानी कि क्रूल मतलब होता है निर्दयी या क्रूर, ठीक है। और भी मीनिंग इसका है, लेकिन हमने यहाँ पे क्रूल को लिया हुआ है, ठीक है। एंड, एंड मतलब और या एवं, एरोगेंट मतलब होता है अभिमानी, ठीक है, और यंग मैन यानी कि नवयुवक। तो आपका सेंटेंस बन जाएगा इस तरह से, Rampal is a cruel and arrogant young man, ठीक है। अगला सेंटेंस आपका है, वह 18 वर्ष का हो चुका है। देखिए, वह 18 वर्ष का हो चुका है, तो इसको आप दो तरह से बना सकते हैं, और लेकिन आप किस भाव से इसको देखते हैं, जिस भाव से आप देखते हैं दोनों तरह से बना सकते हैं आप, आपकी मर्जी। ये नहीं कि मैं जिस तरह बताऊंगा उस तरह बनाएंगे तभी होगा आपका, लेकिन आप कोई भी सेंटेंस पढ़िए उसको भाव अच्छा से क्लियर दे रहे हैं उसका, तो बनाएंगे तो आपका हंड्रेड परसेंट सही होगा। तो देखिए, वह अट्ठारह वर्ष का हो चुका है, तो इसको आप दो तरह से बना सकते हैं। He is eighteen years old, यानी कि वह अट्ठारह वर्ष का है, ठीक है। देखिए, कोई भी होता है मतलब कि किसी वर्ष का हो चुका है तो हम लोग यहाँ पे ओल्ड लगाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे पंद्रह वर्ष का हो चुका है तो पंद्रह ईयर्स ओल्ड लिखते हैं हम लोग, तो इस तरह यहाँ पे ओल्ड का प्रयोग किया गया है, ठीक है।
तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है इसमें है। तो he is eighteen years old, या इसको आप प्रेजेंट परफेक्ट के हिसाब से बनाएंगे, ठीक है, तो इसको उस वो भी बना सकते हैं आप लोग। He has been करना पड़ेगा आपको, बी का थर्ड फार्म, बी मतलब क्या होता है, होना, ठीक है, यानी हो चुका है, तो यहाँ पे बी का थर्ड फार्म लगा देंगे तो भी हो जाएगा आपका, तो हो जाएगा he has been eighteen years old. यहाँ पे ओल्ड लिख देंगे आप लोग, ठीक है, किसी का भी उम्र बताते हैं हम लोग तो ओल्ड लिख देते हैं। अब देखिए, वह अब तक हाई स्कूल की परीक्षा नहीं पास कर पाया है, ठीक है, तो इसको भी आप दो तरह से बना सकते हैं। पहले इसको देख लीजिए कि क्या कहने का भाव इसका है। वह अब तक हाई स्कूल की परीक्षा नहीं पास कर पाया है, मतलब कि अभी वो पास नहीं कर चुका है। बात कहने का यहाँ पे ये है, क्योंकि यहाँ पे ऊपर भी सेंटेंस आपका प्रेजेंट में चल रहा है, ये भी आपका उसी में भाव आएगा। और जो है अब तक, अब तक की जो होता है प्रयोग, यानी कि प्रेजेंट की बात किया जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करेंगे, he has not passed the high school examination yet. ये जो एट है ना, एट मतलब होता है अब तक या अभी तक, ये प्रेजेंट टेंस में ही किया जाता है प्रयोग इसका, एट का, ठीक है। तो इसको हमेशा सेंटेंस के लास्ट में रखा जाता है येट, ठीक है। तो इसको आप बना सकते हैं इस तरह से, he has not passed the high school examinations yet, या आप इसको दो तरह से बना सकते हैं। देखिए ये तो आपका लगेगा हेल्पिंग और यहाँ पे he has not passed, उसके बाद आप इस तरह इसको लगा सकते हैं, है ना, हाई स्कूल की परीक्षा, तो आप इसको लिख सकते हैं the exam of the high school, ये भी लिख सकते हैं। हम लोग पढ़ते हैं ना का की वाला, तो उस तरह से बनाएंगे तो भी आपका अर्थ निकलेगा वही, और इस तरह से भी बनाएंगे तो भी आपका अर्थ निकलेगा वही। तो आप किसी तरह से बना सकते हैं, बस आपका भाव का कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए आपका, ठीक है। तो चलिए आगे देखते हैं। अधिकांश लोग उसे नापसंद करते हैं। अधिकांश लोग का होता है मोस्ट पीपल या मोस्ट ऑफ द पीपल, दोनों लगा सकते हैं आप, ठीक है। मोस्ट पीपल लगा सकते हैं या मोस्ट ऑफ द पीपल, यानी कि अधिकांश लोग, यानी ज़्यादातर लोग उसे नापसंद करते हैं। तो यानी कि ये तो मेरा सब्जेक्ट हो गया मोस्ट पीपल। अब नापसंद करना का क्या होता है, डिसलाइक। लाइक मतलब पसंद करना, डिसलाइक मतलब नापसंद, ये मेरा वर्ब है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करेंगे, डिसलाइक कर देंगे, ठीक है। और किसे, उसे, उसे यहाँ पे रामपाल को यहाँ पे ही आया है तो ही के लिए क्या करेंगे, हिम लगाएंगे, क्योंकि यहाँ पे ऑब्जेक्ट है मेरा ना उसे। सब्जेक्ट आपका क्या है, मोस्ट पीपल, अधिकांश लोग। उसके बाद वर्ब आपका डिसलाइक और हिम आपका क्या है, ऑब्जेक्ट। तो इस तरह से आप लोग बना सकते हैं कोई भी पैसेज आएगा तो, ठीक है। तो अब देखिए इसको आपको बोर्ड परीक्षा में इस तरह से लिखना है। जो भी आपका पैसेज आएगा आंसर लिखिएगा, उसके बाद पैसेज को ध्यान से पढ़ना है, जहाँ से फुल स्टॉप खत्म होगा वहाँ पे फुल स्टॉप बिंदी लगाना है। अब जो अगला आपका चालू होगा वाक्य उसका पहला लेटर बड़ा होना चाहिए, ये भी ध्यान देना है, ठीक है। उसके बाद जहाँ पे ख़त्म होता है वहाँ पे फुल स्टॉप लगाना है। इस तरह से अब फिर अगला जो स्टार्ट होगा आपका कैपिटल लेटर लिखना है। इस तरह से आप फॉलो करेंगे नियम को तो आपका नंबर पूरा में पूरा मिलेगा, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।